हेलो, स्वागत है आप सबको मेरे यूट्यूब चैनल Bhandaru s3 में। आज का रेसिपी है coconut वाली dahi chutney. इसके लिए ये थोड़ा सा ये राई है ना, राई का टेस्ट बहुत अच्छा लगता है इसमें। इसके लिए थोड़ा सा राई लेके उसमें थोड़ा सा, बहुत थोड़ा सा कम चुटकी भर ऐसे साल्ट डाल के अच्छे से इसे ऐसे पीसना है, जैसे पाउडर जैसा ऐसा करना है। देखो ऐसा थोड़ा दरदरा ही रहने देना ऐसा। नमक डालने से उसमें कड़वापन नहीं आती है इसलिए। और उसके बाद क्या करना है कि freash coconut लेना, freash coconut लेके अच्छे से इसे ऐसे पीसना है। अब ये mixing bowl में फ्रेश वाली दही ले सकते हो आप, नहीं तो एक दिन पुरानी भी ले सकते हो। कभी-कभी थोड़ा सा बच जाती ना, उसे और ये दोनों मिलाए तो भी चलेगा। उतना खट्टा वाला मत लेना, थोड़ा मीठा वाला दही ही लेना। देखो ऐसा दही को अच्छे से सॉफ्ट करके उसमें पहले से लिए थे ना हम नारियल, नारियल और वो है ना हम राई का पाउडर बनाया था वो दोनों डाल के अच्छे से फिर एक बार नमक सब में डाल के मिलाना है। इस सबको अच्छे से एक बार मिलाने के बाद इसमें एक और ऊपर से तड़का लगेगा, वो हरी मिर्च से ज़्यादा अच्छी लगती है, लाल मिर्च से भी अच्छी लगती है, फिर भी हरी मिर्च से हम तड़का लगाए तो एक दिन अन, एक दिन फ्रिज में रख के दूसरे दिन यूज़ किया तो भी इसका कलर ख़राब नहीं होगा, इसलिए मैं हरी मिर्च से लगा रही हूँ। बहुत टेस्टी होती है इसमें हरी मिर्च, आप चाहे तो बहुत ज़्यादा डालिए। हम coconut डाले थे ना नारियल, इसके लिए थोड़ा तीखा लगे तो अच्छा होती है। देखो ऐसे फिर ऑयल डाल के राई, जीरा और थोड़ा सा उड़द दाल, चना दाल, ये सब ये सबको अच्छे से फ्राई होने के बाद इसमें हरी मिर्च को काट के रखे थे ना वो, वो डाल के अच्छे से मिलाना है।
कोई कोई हल्दी भी डालते हैं, नहीं डाले तो भी अच्छा लगता है। थोड़ा सा हींग डाल के अच्छे से मिला के इसे वो दही के मिक्सचर है ना, उसमें डाल के एक और बार ऊपर से नीचे तक मिलाना है। बस हो गया है। ये chutney आप chapathi में खाओ, नहीं तो हम वड़ा बनाते हैं ना, वड़ा वड़ा में rice में बहुत अच्छी लगती है। आप भी बनाइए, बना के आपके थॉट्स हमारे साथ शेयर कीजिए। Please like, share and subscribe. Thank you, bye.